आज हम धारा का ऊष्मीय प्रभाव के बारे में जानेंगे। हमारे द्वारा प्रयुक्त होने वाला उपकरण जैसे हीटर, इलेक्ट्रिक प्रेस, गीजर आदि में विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदल देता है। साधारण अनुभव की बात है कि जब हम किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो वह तार गर्म हो जाता है। इलेक्ट्रॉन सिद्धांत के अनुसार जब चालक तार के दोनों सिरों के बीच विभवांतर लगाया जाता है तो तार के प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में त्वरित हो जाता है। ये त्वरित इलेक्ट्रॉन तार के धनायनों से टकराते जाते हैं तथा बैटरी या स्रोत से प्राप्त ऊर्जा को खोते जाते हैं। आगे फिर से त्वरित होते हैं और पुनः धनायनों से टकराकर अपनी ऊर्जा खोते चले जाते हैं। इलेक्ट्रॉनों के द्वारा खोई गई यह ऊर्जा तार में ऊष्मा के रूप में प्रकट होती है। अर्थात हम कह सकते हैं कि किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस प्रभाव को धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। घर में प्रयुक्त होने वाला फ्यूज तार, जो कि टीन एवं शीशा के मिश्र धातु का बना होता है, जिसका विशिष्ट प्रतिरोध उच्च तथा गलनांक निम्न होता है, यह फ्यूज तार भी धारा का ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है। आइए अब हम धारा के ऊष्मीय प्रभाव की गणितीय व्याख्या को देखते हैं। यदि किसी चालक तार के सिरों के मध्य विभवांतर V लगाने पर T सेकंड तक उसमें I विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तो T सेकंड में तार से बहने वाला आवेश Q बराबर I गुणित T, इसे समीकरण एक मान लेते हैं। अब विभवांतर की परिभाषा से Q आवेश को तार के एक सिरे से दूसरे सिरे तक ले जाने में किया गया कार्य W बराबर Q गुणित V। समीकरण एक से Q का मान रखने पर W बराबर V गुणित I गुणित T, इसे समीकरण दो मान लेते हैं। परंतु ओम के नियम से V बराबर IR, V के इस मान को समीकरण दो में रखने पर W बराबर I स्क्वायर R गुणित T, इसे समीकरण तीन मान लेते हैं।
समीकरण तीन में I बराबर V बटे आर रखने पर W बराबर V square T बटे कैपिटल R, इसे समीकरण चार मान लेते हैं। समीकरण दो, तीन एवं चार द्वारा प्रदर्शित कार्य W ही तार में ऊष्मा के रूप में प्रकट होती है, इसीलिए तार में उत्पन्न ऊष्मा H बराबर W होगी। इसीलिए H बराबर VIT बराबर I square R T बराबर V square T बटे आर जूल होगी। यदि ऊष्मा को कैलोरी में नापा जाए तो H बराबर VIT बटे 4.2 कैलोरी या H बराबर I square R T बटे 4.2 कैलोरी या H बराबर V square T बटे 4.2 कैलोरी होगी।